क्रिकेटर्स की प्रेम कहानी तो आपने खूब सुनी होगी, लेकिन एक ऐसा क्रिकेटर जिसकी प्रेम कहानी जेल में शुरू हुई और बदल गई उसकी ज़िंदगी। प्रेम ने बना दिया क्रिकेट की दुनिया का बादशाह। हर कामयाब आदमी के पीछे एक औरत का हाथ होता है, ये तो आपने सुना होगा, लेकिन एक अपराधी के समर्थन में जब एक औरत आ जाए तो क्या होता है, ये पहली बार आप सुनेंगे। आखिर कौन थी वो महिला जो अपने आशिक के लिए ब्रिटिश हुकूमत से लड़ गई और प्रेमी को इंसाफ दिलाया? अब रचाली शादी, पति है दुनिया का सबसे खूंखार खिलाड़ी, वर्ल्ड कप में बिखेर रहा है जलवा। क्रिकेटर और बॉलीवुड स्टार्स की आपने प्रेम कहानी तो बहुत सुनी, कई बार उनकी प्रेम कहानियों में उतार चढ़ाव भी आता है। कुछ लोग इसे उम्र भर निभाते हैं और शादी के बंधन में बंध जाते हैं, जबकि कुछ लोगों का ब्रेकअप हो जाता है। दुनिया भर में प्रेम की आपने अजीबोगरीब कहानी सुनी होगी, जिसमें हीर रांझा और मजनू लैला की कहानी सबसे ज्यादा चर्चित है। प्रेम में एक बात तो आपने देखा होगा कि प्रेमी हमेशा उस व्यक्ति से प्रेम करता है जिसमें उसे भविष्य नजर आता है, लेकिन आज हम आपको एक ऐसे क्रिकेटर की कहानी सुनाते हैं जिसका करियर लगभग खत्म हो चुका है, जिसके देश ने उसे नकारा घोषित कर दिया और वो जेल में बंद था। उसके अपने दोस्त, उसकी टीम, उसका देश उसका साथ छोड़ चुके थे। वो मीडिया के कैमरों पर सर फूट फूट कर रो रहा था और अपनी जिंदगी को बर्बाद होता देख रहा था। लेकिन दुनिया जानती थी कि उन्नीस साल का लड़का क्रिकेट की दुनिया में बहुत बड़ा खिलाड़ी बनने वाला था। इस लड़के के सामने दुनिया भर के महान बल्लेबाज घुटने टेकने वाले थे, लेकिन इसकी एक गलती ने इसे खुद घुटनों पर ला दिया। अब यहीं से शुरू होती है इस खिलाड़ी की प्रेम कहानी। कहते हैं जहां सब कुछ खत्म हो जाता है, भगवान वहीं से एक नया रास्ता शुरू कर देते हैं। यहीं से शुरू होती है दुनिया के महान खिलाड़ियों में से एक पाकिस्तान के मोहम्मद आमिर की प्रेम कहानी। 2009 में इंग्लैंड और पाकिस्तान के बीच टेस्ट मैच की सीरीज खेली जा रही थी, जिसमें पाकिस्तान के कप्तान समेत कई खिलाड़ियों पर मैच फिक्सिंग का आरोप लगा। इसके बाद जांच शुरू होती है और पाकिस्तान के कप्तान सलमान बट समेत दो महान गेंदबाजों पर फिक्सिंग का आरोप लगता है, जिसमें दुनिया के सबसे खतरनाक गेंदबाजों में से एक माने जाने वाले पाकिस्तान के भविष्य मोहम्मद आसिफ का नाम आता है, जबकि दूसरा नाम युवा गेंदबाज मोहम्मद आमिर का था, जिन्होंने हाल ही में इंटरनेशनल क्रिकेट में दस्तक दिया था और अपने प्रदर्शन से क्रिकेट जगत को हिलाकर रख दिया था, लेकिन अब वो अपराधी हो चुका था। जांच शुरू होती है और तीनों खिलाड़ियों को दोषी पाया जाता है, जिसके बाद सलमान बट और मोहम्मद आसिफ पर आजीवन प्रतिबंध लग जाता है, जबकि मोहम्मद आमिर को युवा और नासमझ होने की वजह से छह महीने की जेल और पांच साल के प्रतिबंध की सजा सुनाई जाती है। यही मोहम्मद आमिर की पहली बार मुलाकात होती है पाकिस्तानी मूल के ब्रिटिश अधिवक्ता नरगिस खान से। नरगिस खान ने मोहम्मद आमिर को इंसाफ दिलाने के लिए ब्रिटिश हुकूमत से मोहम्मद आमिर की तरफ से केस लड़ा और मोहम्मद आमिर की हर संभव मदद की। पराये देश में किसी अपने को पाकर मोहम्मद आमिर को फिर से जीने की उम्मीद जगी और उन्हें लगा कि वो एक बार फिर से अपनी गलतियों को भुलाकर पाकिस्तान के लिए खेलते नजर आएंगे। इसी उम्मीद से वो दोबारा से अपने हालात से समझौता करके लड़ना शुरू कर देते हैं और इसमें मदद करती है उनकी वकील नरगिस खान। नरगिस खान और मोहम्मद आमिर की कई बार जेल में मुलाकात होती है, जिसके बाद दोनों के बीच नजदीकियां बढ़ने लगती है। ये नजदीकी अब प्रेम में बदल जाती है। 2014 में मोहम्मद आमिर ने नरगिस खान से निकाह कर लिया और अपने प्रेम को रिश्तों में तब्दील कर लिया। 2016 में मोहम्मद आमिर से प्रतिबंध हट गया और वो पाकिस्तान क्रिकेट टीम में दोबारा वापसी करते हैं। मोहम्मद आमिर कहते हैं कि वो पूरी तरह से टूट चुके थे, उनका इस दुनिया में कोई भी अपना नजर नहीं आ रहा था। ऐसी हालत में नरगिस खान ने उनका साथ दिया और उनकी डूबती हुई कश्ती को किनारे तक पहुंचाने में भरपूर कोशिश की।
खुद को खत्म हुआ देखकर मोहम्मद आमिर निराश थे, लेकिन ऐसे में नरगिस खान का साथ मिलने के बाद वो हालात से लड़ना शुरू कर देते हैं। नरगिस ने इन पाँच सालों में, नरगिस ने इन पाँच सालों में मोहम्मद आमिर को हर एक डिप्रेशन से निकालने के साथ साथ उनका केस लड़ने के अलावा उनको सही सुझाव देने का काम किया और मोहम्मद आमिर को दोबारा लड़ने का हौसला दिया, जिसके बाद मोहम्मद आमिर ने ऐसी वापसी की कि दुनिया हैरान रह गई और उन्होंने चैंपियंस ट्रॉफी में पाकिस्तान को विजेता बना दिया। मोहम्मद आमिर ने अपनी इस वापसी से दुनिया को हिलाकर रख दिया और कई सारी उपलब्धियाँ हासिल की। हालाँकि मोहम्मद आमिर ने क्रिकेट बोर्ड के कुछ अधिकारियों से मतभेद होने के बाद क्रिकेट से संन्यास ले लिया। इसके बाद उन्होंने दोबारा से अपने संन्यास की वापसी की और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में एक बार फिर से अपना जलवा बिखेरते नजर आ रहे हैं। बताया जाता है कि शोएब अख्तर के बाद अगर पाकिस्तान का कोई ऐसा खिलाड़ी है जिसकी फैन फॉलोइंग पूरी दुनिया में है तो वो कोई और नहीं बल्कि मोहम्मद आमिर है। अख्तर के बाद दूसरे ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको भारत से भी बहुत ज्यादा प्रेम मिलता है। फिलहाल पाकिस्तान के इस महान खिलाड़ी की इस वक्त एक बच्ची है और वो अपनी फैमिली के साथ एक अच्छा जीवन व्यतीत कर रहे हैं। मोहम्मद आमिर ने ब्रिटिश नेशनलिटी अप्लाई कर रखी है। कहा जाता है कि वो क्रिकेट से दूर होने के बाद अपनी वाइफ के साथ ब्रिटेन में ही बस जाएंगे। मोहम्मद आमिर की इस कहानी से दुनिया को एक सीख मिलती है कि रास्ते कभी खत्म नहीं होते। अगर आपके पास हिम्मत है तो ऊपर वाला आपके लिए हजार रास्ते बना देता है।